आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है प्रोग्राम Radio Doctor में। मैं हूं आपके साथ आपके आरजे दोस्त मुक्ति सैनी और आप हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, क्योंकि यहाँ पर जी हाँ, Radio Doctor में ख़ास आपके लिए प्रोग्राम है और इसमें आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं और आज का हमारा जो विषय है वो भी आपको बताएंगे और साथ ही हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं, किस विषय पर हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे और क्या कुछ आप हमसे पूछ सकते हैं वो सब हम आपको बताएंगे। फिलहाल प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। एक ज़िंदगी में कुछ चीज़ें बहुत मुश्किल होती हैं, कठिन भी होती हैं, लेकिन उनको आसान बनाया जा सकता है। कैसे आसान बनाया जा सकता है, कुछ चीज़ों पर हमें बेहद ध्यान रखना आवश्यक हो जाता है, वो सब क्या है बताएंगे आपको। आज का हमारा विषय है नियमित टीकाकरण। एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनका स्वागत भी करते हैं doctor Pradeep Haldar, former adviser RCH government of India से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है यहाँ पर। तो आप, जैसा कि आज हमारा विषय है और जितने भी श्रोतागण हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये विषय नियमित टीकाकरण, तो ख़ास तौर पर बच्चों के लिए ये है कि टीकाकरण बहुत ही आवश्यक हो जाता है। ये हमें भी पता है, बहुत से लोगों को भी पता होगा, लेकिन कहीं ना कहीं शायद हम कोई गलती कर बैठते हैं या नहीं लगवाते हैं। तो आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इस विषय पर?
नियमित टीकाकरण जो है बच्चों के लिए है और ये जानलेवा बीमारियों से बच्चों को बचाता है। और अगर ये टीकाकरण नहीं लगता है तो फिर बच्चों को ऐसी बीमारियां पकड़ लेने से जान का खतरा हो जाता है। और जो हम देखते हैं कि मृत्यु दर जो है बच्चों का वो घटा है। एक वजह यह भी है कि जो टीकाकरण हम करते हैं उसकी वजह से काफ़ी मृत्यु दर घटा है। और इसके अलावा भी जैसे पोलियो था, ये नियमित टीकाकरण की वजह से और उसके साथ साथ पल्स पोलियो की वजह से ही जो है हमने इस देश से पोलियो को भगाया है।
जी।
उसी तरह से एक मैटरनल और नियोनेटल टेटनस होता है जो माँ और बच्चों को धनुषबाह की बीमारी से कहलाता है, तो उससे भी जो है ये टीकाकरण से बचता है और ये भी जो है इस देश से हमने निकाला है।
जी। हम्म।
सो दो बीमारियां जो है, एक पोलियो हो गया और एक जो है टेटनस हो गया या धनुषबाह हो गया, ये दोनों बीमारी जो है टीकाकरण की वजह से दूर भगा चुके हैं।
जी जी। तो जैसे भी श्रोतागण हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अगर आप इससे जुड़ी कोई भी जानकारी चाहते हैं कि नियमित टीकाकरण किस तरह से होता है या क्या कुछ ध्यान रखने वाली बातें हैं या क्या कहीं अगर आपसे गलती हो जाती है तो किस तरीके से उसका निदान किया जा सकता है, तो उसके लिए आप हमें nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर कॉल व्हाट्सएप कर सकते हैं और साथ ही आप हमें two three four two one zero eight zero two three four two one zero eight four पर कॉल भी कर सकते हैं।
तो डॉक्टर मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जैसे नियमित टीकाकरण की यहाँ बात हो रही है तो बच्चों के लिए शुरू से ही जैसे वो पैदा होता है तो एक चार्ट बन जाता है कि इस इस अंतराल पे उन्हें टीके लगवाने हैं। वैसे तो टीके लगवाते ही हैं, ध्यान में भी रहता है, जहन में भी रहता है क्योंकि बच्चे की बात है, लेकिन कहीं अगर आप भूल जाते हैं, कहीं आपसे कुछ दिन बीत जाते हैं, कुछ महीने बीत जाते हैं, तो क्या उसका कोई गलत प्रभाव भी पड़ता है या फिर उसको देखा जा सकता है?
पहला चीज़ तो जो छोटा बच्चा है, अगर पाँच साल तक की उम्र में सात बारी सिर्फ आना पड़ता है टीकाकरण के लिए, जिसमें से पाँच बारी पहले साल में आना पड़ता है।
जी। जी।
जन्म के बाद पहली बारी जन्म में टीके लगता है, उसके बाद डेढ़ महीने, ढाई महीने, साढ़े तीन महीने और फिर नौ महीने में ये टीकाकरण लगता है।
जी।
और ये चीज़ है कि अगर बच्चे ने थोड़ा बहुत टीकाकरण ले रखा है मगर बाकी का डेट डिले हो जाता है, लेट हो जाता है, तो भी उसमें कोई नुकसान नहीं है, उसको वापस आना चाहिए चाहे कितना भी लेट हो जाए।
हम्म।
ये है कि जो खुराक तीन होता है वो तीन का जो है देर हो जाने से वो चार नहीं होगा, वो तीन का तीन ही रहेगा।
हम्म। हम्म।
सिर्फ ये है कि पहले खुराक के बाद रिस्क थोड़ा सा कम घट जाता है।
जी। तो डॉक्टर एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
हाँ जी।
हाँ नमस्कार, गुरविंदर सिंह चट्ठा बोल रहा हूँ।
जी नमस्कार, सवाल पूछिए अपना।
हाँ डॉक्टर साहब को भी नमस्कार।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, कितने टीके बच्चे को लगते हैं जब पैदा होता है और उसकी मदर को भी लगते हैं, और अगर कोई टीका लगवाने में चूक जाए तो वो कितने समय में लगवा लेना चाहिए, कृपया ये बताएं।
माँ को जो है गर्भवती अवस्था में जो अगर तीन साल के अंदर टीका लगा हुआ है तो एक लगता है, और तीन साल के अंदर टीका नहीं लगा हुआ है तो दो टीका लगता है गर्भवती अवस्था में। और जब बच्चा पैदा होता है तो उसको तीन टीके लगता है, जिसमें हेपेटाइटिस बी, पोलियो और बीसीजी लगता है। उसके बाद फिर डेढ़, ढाई, साढ़े तीन महीने और नौ महीने में एक साल तक का ये कार्यक्रम रहता है। उसके बाद डेढ़ साल और पाँच साल।
तो जिस तरीके से सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे तो डॉक्टर जो नियमित टीकाकरण है कितने उम्र के बच्चों तक कह सकते हैं कि नियमित रूप से लगवाना ज़रूरी होता है? मतलब कोई उम्र है जैसे पाँच साल, दस साल या फिर आगे?
नियमित टीकाकरण के अंतर्गत जो है पाँच साल के बाद फिर दस साल और सोलह साल में भी टीका लगता है, जो कि टीडी नाम की वैक्सीन से लगता है।
जी।
उसके अलावा जो सारा का सारा लगभग वैक्सीनेशन है वो पहले साल में है, इसलिए पहले साल में पांच बारी अगर आएंगे और जिसमें से जन्म मिला हुआ है तो पूरा टीकाकरण पहले साल वाला पूरा हो जाता है।
हम्म। जी देखिए, वैसे तो बहुत ज़रूरी है टीकाकरण, लेकिन कहीं ना कहीं हमें इससे खौफ भी रहता है, हम डरते भी हैं टीकाकरण से, लेकिन उसके कितने फ़ायदे हैं, कितने फ़ायदे हैं और हर एक टीका एक अपने आप में फ़ायदा और अपनी बीमारियों से बचाने के लिए वो बनाया गया है, तो कितना ज़रूरी होता है ख़ास ख्याल रखना और साथ ही ये पता करना कि वो क्यों लगाए जा रहे हैं, उसके पीछे का आ, क्या कहते हैं क्या कारण है, ये बच्चे को पता हो ना हो लेकिन माँ बाप को ज़रूर पता होना चाहिए। तो इसीलिए अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कुछ भी आपको अगर कुछ भी स्थिति है आपकी, आप जानना चाहते हैं तो हमारे साथ doctor Pradeep Haldar, former adviser RCH government of India से यहाँ पर मौजूद हैं और 16 साल उन्होंने नियमित टीकाकरण पर काम किया है वर्ल्ड वाइड अगर बात की जाए तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो आप बहुत कुछ जान सकते हैं, बहुत कुछ यहाँ से अर्जित कर कर ले जा सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर एक कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो, नमस्कार मैडम, रघुविंदर सिंह बोल रहा हूँ, सुभाष नगर, नई दिल्ली सत्ताईस से।
हाँ जी। जी नमस्कार। जी जी, सवाल पूछिए अपना।
मेरा सवाल ये है कि बच्चा जब पैदा हो जाता है तो, तो उसको पांच बार टीके लगते हैं साल में, लेकिन जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तब भी कोई इंजेक्शन जरूरी होता है लगाना?
हम्म जी। हम्म
वो उस टाइम पे सिर्फ माता को लगता है और दो टीके लगता है अगर तीन साल के अंदर नहीं लगा है, और तीन साल के अंदर लगा है तो एक ही टीका लगता है, वो टीडी वैक्सीन का टीकाकरण होता है।
थैंक यू डॉक्टर साहब, थैंक यू मैडम.
जी, तो इस तरीके के अगर जो भी आपके सवाल हैं आप हमसे पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और कुछ सवाल हमारे पास हैं जो आपके लगातार व्हाट्सएप के माध्यम से आ रहे हैं, वो भी हम डॉक्टर से ज़रूर पूछेंगे। Nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर जो भी आपके सवाल हैं वो आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Two three four two one zero eight zero, two three four two one zero eight four पर भी आप अपने सवाल हम तक पहुँचा सकते हैं।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
तो एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है प्रोग्राम Radio Doctor में और मैं हूं आपके साथ आपकी आरजे दोस्त मुक्ति सैनी। हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं doctor Pradeep Haldar, former adviser RCH government of India से हमारे साथ बने हुए हैं और विषय है नियमित टीकाकरण जो कि बहुत ही आवश्यक है और अगर सही समय पर जो बच्चे होते हैं, नवजात बच्चे होते हैं, उन्हें टीकाकरण ना लगवाया जाए तो ये जानलेवा भी हो सकता है। क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर इस बारे में आप?
बिल्कुल, नियमित टीकाकरण जो है बीमारियों को बचाने के लिए होता है और अगर समय से लगेगा तो बीमारी से बच सकते हैं।
जी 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 हम्म जी
अगर डिले भी हो जाता है तो भी लगवाना चाहिए और नहीं तो खतरा ज़्यादा जो है रहेगा।
जी। तो डॉक्टर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि कितनी बीमारियों से ये जो टीकाकरण है, जो नियमित टीकाकरण है, ये हमें बचा सकता है? कितनी बीमारियां लगभग होंगी ऐसी?
आज की तारीख में ये बारह बीमारियों के खिलाफ जो है वैक्सीनेशन हो रहा है।
जी
अगर हम बात करें जो है 1985 की, उस टाइम पे हम जो है सिर्फ छः बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण करते थे, वो आज बढ़ के बारह बीमारियों के खिलाफ कर रहे हैं।
जी जी
और सारे बीमारियां जो है दस्त से लेके निमोनिया से लेके इनके खिलाफ भी जो है अब नए नए वैक्सीन जो है आ गए हैं जिसको हम दे रहे हैं।
हम्म हम्म जी जी। तो अगर आप और भी जो कुछ जानना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं डॉक्टर साहब से, तो आप ज़रूर हमें कॉल कर सकते हैं। साथ ही आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं। Nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। Two three four two one zero eight zero eight four पर आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। और अगर आप दिल्ली एनसीआर के बाहर से कॉल कर रहे हैं तो ज़ीरो वन वन जो कि कोड है वो लगाना ना भूलें। और जिस तरीके की बात हो रही है टीकाकरण की डॉक्टर, तो मैं जानना चाहूँगी कुछ बीमारियाँ होती हैं, जैसे अगर आप कहें जो चिकन पॉक्स होता है या फिर कुछ ऐसी बीमारियाँ जिनका बचपन में ही टीका लगाया जा सकता है, पोलियो हो गया जिससे इतनी बड़ी बीमारी से, इतनी बड़ी चीज़ से बचा जा सकता है, तो क्या जैसे अगर देखा जाए चिकन पॉक्स है तो आजकल एक बार टीका लगने के बाद भी शायद अब बड़ी उम्र में भी एक बार हो जाता है ये चिकन पॉक्स, तो ऐसे चांसेस होते हैं कि टीकाकरण लगवाने के बाद भी ये होने के चांसेस रहते हैं?
टीकाकरण जो है वो स्मॉल पॉक्स से शुरू हुआ था। स्मॉल पॉक्स जो है सत्तर के बीमारी था, दुनिया से स्मॉल पॉक्स जो है 1977 में ख़त्म हो गया था।
जी।
उसके बाद जो है नियमित टीकाकरण जो है पूरा दुनिया भर में शुरू हुआ था। उससे पहले कोई टीकाकरण नाम का चीज़ नहीं था।
हम्म हम्म।
सो स्मॉल पॉक्स के बाद जो है ऑर्गेनाइज वे में 1985 से प्रोग्राम शुरू हुआ है और उसके अंदर जो है बाकी सारे टीका लगता है और और वैक्सीनेशन के बाद बीमारी होने का चांस ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है।
हम्म। जी। जी। अब जैसे बच्चों में हल्के बुखार हो जाते हैं, खांसी ज़ुकाम हो जाते हैं, तो आजकल बच्चे जैसे दवाई खाना पसंद नहीं करते, या फिर आजकल एक खौफ भी है कोविड के बाद अगर देखा जाए कि अगर बीमारियों का खौफ आता है तो लगता है कि कुछ दवाई देने से अच्छा है, कुछ वो चीज़ों से अच्छा है कि हॉस्पिटल ले जाओ या फिर सीधा ओपीडी में ले जाइए और जाके इंजेक्शन लगवा दीजिए तो आपको राहत की सांस मिलती है। तो क्या ऐसा है कि सीधा टीकाकरण पर पहुंचना चाहिए या फिर पहले दवाइयों के माध्यम से या फिर एक होता है ना स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना चाहिए, तो इस बारे में?
सबसे पहले चीज़ तो मैं ये कहूँगा कि बीमारी हो जाने के बाद जो है एक तो बच्चे को अस्पताल ले जाना, माँ बाप उसकी वजह से जो है इनकम लूज़ करता है।
जी। हम्म। हाँ जी।
उसके अलावा जो है हॉस्पिटलाइज होना पड़ा तो वहाँ पे जो है अस्पताल में रहना, उसकी दवाई वगैरह का खर्चा होता है और फिर बच्चा वापस जब आता है काफ़ी कमज़ोर भी हो जाता है।
जी। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल हो जाता है।
और तो इसलिए जो है बच्चे को जो है prevention is better than cure, ये हर वक्त कहा गया है कि बचाव ज़्यादा अच्छा है ताकि बीमारी हो जाए।
हम्म हम्म। जी।
और ये सारा टीकाकरण जो है बीमारियों से बचने के, और इसके अंदर ख़ास करके जो कुछ वैक्सीन्स हैं वो अगर नहीं लगाएंगे तो वो जानलेवा भी होता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
मीजल्स के अंदर जैसे है कि खसरा जिसको हम जानते हैं, उसके अंदर अगर टीका लगा किसी को तो वो बच जाएगा, मगर उसको अगर टीका नहीं लगता है और मीजल्स होता है तो ये तीन साल तक जानलेवा होता है मीजल्स होने के बाद।
हाँ जी, खसरा। जी। हम्म हम्म। तो जिस तरीके से बीमारियां बढ़ रही हैं उस तरीके से उनका टीकाकरण भी ऐसे आ रहा है। तो डॉक्टर कितने टाइम तक देखा जाता है कि इस बीमारी का कोई अगर हल नहीं निकलता तो टीकाकरण लाया जाता है? जैसे आप स्मॉल पॉक्स की बात कर रहे हैं या फिर पोलियो के लिए आया, फिर आगे धीरे धीरे और जो बीमारियां बढ़ती हैं तो टीकाकरण लाया जाता है। तो क्या सबसे ज़्यादा टाइम लगता है टीकाकरण को लाने के लिए या पहले दवाइयों के माध्यम से उसे सुलझाने का प्रयास किया जा सकता है?
सवाल दवाइयों की नहीं है, सवाल है बचाव का, और प्रिवेंशन के लिए जो है टीकाकरण दिया जाता है।
बचाव का।
अब सवाल यह है कि कुछ टीकाकरण है जो विकसित अभी हुआ है, जैसे रोटा वायरस डायरिया के लिए है, वो 2008 में आया है।
हम्म हम्म।
2006 में जो है न्यूमोनिया का वैक्सीन आया है, न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन के नाम पे।
हम्म। हम्म।
और ये धीरे धीरे जो जैसे जैसे नए नए वैक्सीन आते जा रहे हैं और विकसित होते जा रहे हैं तो वो नियमित टीकाकरण के अंदर लाभ होता है तो उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है।
हम्म हम्म। जी।
तो डॉक्टर जैसे यहाँ पर एक सवाल भी पूछ रहे हैं कि मेरी बेटी 16 साल की है, तो वैसे तो बचपन में हमने सारे टीके उन्हें लगवाए हैं, लेकिन अभी कौन सा टीका ज़रूर?
अभी टीडी वैक्सीन एक है जो 16 साल में लगता है, तो वही वही इस वक्त है।
जी। जी, तो किस तरीके का टीका होता है, मतलब क्या इससे क्योर होता है?
ये टीडी तो जो है टाइफाइड, ये टिटनस और डिप्थीरिया के अगेंस्ट लगता है।
जी।
इस टिटनस और डिप्थीरिया के वैक्सीन जब देंगे तो ये से बच जाएगा।
तो देखिए आपको पता चल ही गया होगा कि अगर आपको अब तक नहीं पता था कि इस तरीके के टीके भी हैं जो किस उम्र में कब तक लगवाए जा सकते हैं, तो वो भी आप को यहाँ पर पता चल रहा होगा, तो आप वो भी लगवा सकते हैं और हमारे साथ लगातार बने रह सकते हैं। जो भी आपको जानकारी चाहिए नियमित टीकाकरण, जो रूटीन में अगर टीकाकरण कोई करवाते हैं बच्चों में ख़ास तौर पर सोलह साल तक में, अगर आपको लगता है कोई बीमारी है जिसका आपको कह सकते हैं कि कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है या आपको लगता है ये पूछा जा सकता है, तो ज़रूर आप हमें कॉल कीजिए two three four two one zero eight zero, two three four two one zero eight four, साथ ही nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर भी आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। फिलहाल बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारा विषय है आज का नियमित टीकाकरण।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
जी हाँ, आस-पास आपके सब कुछ है, लेकिन ये सिर्फ आपको पता होना चाहिए जिस तरीके की टीकाकरण की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, नियमित टीकाकरण के बारे में। तो डॉक्टर मैं ये जानना चाहूँगी कि क्या ये आसानी से उपलब्ध हैं? मतलब जैसे लोगों को नहीं पता है कुछ टीकाकरण के माध्यम से, अगर नहीं पता है तो वो कहाँ जाकर पूछ सकते हैं इसके बारे में, और क्या ये फ्री ऑफ कॉस्ट है या फिर कितना पैसा लगता है? क्योंकि कहीं ना कहीं जब पैसे की बात आती है तो हम शायद लगवाने से कहीं हिचकिचाते हैं, तो उसके बारे में आप क्या बताना चाहेंगे?
ये नियमित टीकाकरण जो है पूरा देश भर में लगता है।
जी।
साढ़े छः लाख गांव है, हर गांव में टीकाकरण लगता है, हर सब सेंटर में टीकाकरण लगता है, हर जो है प्राइमरी Health सेंटर में, ब्लॉक प्राइमरी Health सेंटर में या जो है अस्पतालों के अंदर।
जी।
तो ऐसा कोई जगह नहीं है जहाँ पे टीका नहीं लगता है। करीबन दो लाख ऐसी संस्थाएं हैं जहाँ पे ये टीका लगता है और करीब डेढ़ लाख हमारे जो हैं जिसमें से सब सेंटर है वहाँ पे लगता है और सब सेंटर से फिर हर गांव-गांव में जाके लगता है।
हम्म। जी।
जो सबसे बड़ी बात है कि सारी टीका जो है इन जगहों पे मुफ्त मिलता है, इसके लिए किसी को कोई पैसा नहीं देना होता, बस उनको वहाँ पे बच्चे को लेके पहुँचना है और बच्चे की उम्र के हिसाब से बच्चों की जो है पहले जो टीका लगा हुआ है उसके हिसाब से आगे के टीका का डिसाइड होता है।
हम्म। हम्म। जी, तो सर जैसे कि यहाँ पर बनाया गया है कि इस उम्र से इस उम्र तक टीके ये लगने चाहिए, ये तो इस पूरी प्रक्रिया में मतलब कितना समय लगा और क्या वाकई में जब ये टीके जो हैं जैसे पाँच साल में, दस साल में, छः साल में, तो इस तरीके से आगे बढ़ोतरी होती जाती है जैसे बच्चे की, तो वाकई में बहुत ज़रूरी है किसी भी बच्चे में ये टीका लगवाने के लिए? कोई ख़ास ऐसा टीका जिसके बारे में अभी चर्चा चल रही हो या आने वाला हो जो कि बहुत ज़रूरी हो, जिस तरीके से कोविड आया तो कहीं ना कहीं एक हलचल थी कि कोविड का जो टीका आया है वो बड़े लोगों के लिए आया, अट्ठारह साल से ऊपर के जो लोग हैं उनके लिए टीका लगवाने की बात हुई, तो क्या ऐसे ही अब बच्चों में जो 16 साल से कम के हैं उनके बारे में भी सोचा जाएगा इस तरीके?
नहीं, कोविड एक अलग कहानी था।
जी।
कोविड के अंदर सबसे पहले जो है 16 जनवरी 2021 को जो हमने कोविड वैक्सीनेशन शुरू किए थे, तो उस टाइम पे जो हमारे पास वैक्सीन था और जो लोग लोग थे वो बहुत ज़्यादा थे, तो इसलिए वहाँ पे प्रायोरिटाइजेशन हुआ कि हेल्थ केयर वर्कर को दो, फ्रंट लाइन वर्कर को दो, और धीरे धीरे जो है जैसे जैसे वैक्सीन का प्रोडक्शन बढ़ते गए तो वो बाकी लोगों के लिए खुल गया था।
जी जी। जी। हाँ जी। हाँ जी। जी।
और दूसरा चीज़ यह है कि कोविड वैक्सीन जो है बड़ा फास्ट ट्रैक वे में हुआ था, तो इसलिए वहाँ पे जो है वैक्सीन एकदम से छोटे बच्चों में नहीं लाया जा सकता था जब तक कि उधर की ट्रायल ना हो।
हाँ जी।
तो इसलिए कोविड के साथ हम इसको ना कंपेयर करें।
जी।
ये वैक्सीन जो नियमित टीकाकरण है ये कम से कम आठ साल, दस साल, बीस साल का ट्रायल के बाद फिर ये जो है वैक्सीन प्रोग्राम में लाया गया है।
लाया जाता है।
तो इस वजह से जो है इसकी, क्योंकि टीकाकरण जब भी हम देखते हैं तो वो नॉर्मल बच्चों में होता है, तो उसकी सेफ्टी हर वक्त देखा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो जब तक वो सेफ नहीं होगा तब तक वो वैक्सीन जो है नहीं आता है प्रोग्राम में, और इसी वजह से जो है इसकी सेफ्टी मॉनिटरिंग भी होता है।
हम्म। हम्म।
बट ये ज़रूर है कि बच्चे को जब टीका लगता है तो किसी को थोड़ा सा बुखार आ जाता है, थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं होता है, तो बाकी जो है बहुत कम लोगों में ऐसा दिखता है।
हम्म। हम्म। जी, तो डॉक्टर एक सवाल भी आया है हमारे पास और वो लिखते हैं कि यूपी से हमें ये आया है और वो कह रहे हैं कि जब भी जब जब भी जो भी टीका उन्होंने अपने बच्चे को लगवाया, चार साल का उनका बच्चा है, जो भी टीका वो लगवाती हैं तो उसको बुखार काफ़ी दिन रहता है और दर्द भी रहता है।
बुखार आमतौर पे सारे टीके के साथ नहीं होता है, बट जो है एक साल के अंदर के कुछ कुछ वैक्सीन्स हैं जिसमें कुछ बच्चों को बुखार आता है, बट जो डेढ़ साल और पाँच साल वाले टीका है उसमें नहीं बुखार आता है।
जी। हम्म। हम्म।
और और इसीलिए मैं समझता हूँ कि एक बारी वो दोबारा से देखें कि तीन चार तीन चार साल के बच्चों की बात कर रहे हैं तो नहीं आना चाहिए ऐसा बुखार।
जी। हाँ हाँ। तो क्या डॉक्टर ये भी हो सकता है कि अगर आप बच्चा कमज़ोर है पहले से तो ये होना लाजमी है कि बच्चे डर जाते हैं, खौफ आ जाता है इंजेक्शन सुनते हुए, सुई लग रही है तो नहीं लगवाना चाहते, क्या शायद उस वजह से भी हो सकता है या फिर?
इसको मैं थोड़ा सा घुमा के बोलता हूँ कि जो बच्चा कमज़ोर होता है तो उसको टीका और ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि टीका जो है उसकी शरीर की जो ताकत है वो बढ़ाता है।
जी। हाँ जी। जी। बिल्कुल।
तो कमज़ोर बच्चों को बीमारी जल्दी पकड़ता है और उनको अगर टीका लगा रहेगा तो उसको बीमारी नहीं पकड़ेगा। तो इसलिए कमज़ोर बच्चों को तो पहले टीका लगाना चाहिए, ना कि कमज़ोर बच्चों को जो है पीछे रखें और उसको कहें कि नहीं कमज़ोर बच्चा है तो उसको अभी टीका नहीं लगाएंगे।
जी। जी। जी।
और जो शरीर का जो एंटीबॉडीज़ है वो चाहे कमज़ोर बच्चा हो चाहे ताकतवर बच्चा हो, वो बराबर हिसाब से बनता है।
हम्म हम्म। जी।
तो इसलिए कमज़ोर बच्चों को तो सबसे पहले टीका लगाना चाहिए।
जी, तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका बच्चा डरता है टीके से और उसको आप बचाते हैं कि चलिए कोई बात नहीं, अभी नहीं कल लगाएंगे परसों लगाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, आप उन्हें ज़रूर ले जाइएगा और टीका जो है वो नियमित रूप से आप ज़रूर लगवाइएगा। Nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, साथ ही आप हमें कॉल कर सकते हैं और यहाँ से जानकारी आप एकत्र कर सकते हैं।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
Routine immunization for children बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Doctor Pradeep Haldar, former adviser RCH government of India से हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं। तो आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी कॉल्स हैं, वो हम यहाँ पर लगातार ले रहे हैं और जान रहे हैं कि क्या कुछ हम कर सकते हैं। एक का सवाल और सबको उसका जवाब जब मिल जाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है। तो जिस तरीके से टीकाकरण की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं कि कितना आवश्यक हो जाता है और मुफ्त में उपलब्ध भी है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि एक टीके में आपको बहुत पैसे खर्च करने पड़ेंगे इसलिए आप बचते हैं, तो ये समस्या भी आपकी यहाँ पर दूर हो गई है। तो जिस तरीके के जो डर हैं, खौफ हैं, डॉक्टर आप तो काफ़ी लोगों से डील करते होंगे इस तरीके से आप वर्ल्ड वाइड जाते हैं, तो क्या कुछ लोगों की समस्या रहती है या वो बचते हैं या फिर क्या चीज़ें रहती है कि वो क्यों आगे नहीं आ पाते? जैसे आप बोल रहे हैं नब्बे प्रतिशत जो बच्चे हैं उनको लगातार टीके लग रहे हैं, तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है कि मतलब दस प्रतिशत माना जाए तो वो नहीं है। तो क्या कुछ जब आप ग्राउंड रिपोर्ट अगर हम जानना चाहेंगे।
अगर देखा जाए तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी जगह से छोड़ के दूसरी जगह चले जाते हैं और जिसकी वजह से दूसरी जगह जब पहुंचते हैं तो वो उसको मालूम नहीं होता कहाँ लगेगा, उसको मालूम नहीं होता है कि जो है मेरा टीका वहाँ लगा था तो ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
हाँ जी। हम्म हम्म।
तो पहला चीज़ तो जो है ये जो नियमित टीकाकरण है ये सारे वैक्सीन पूरा देश भर में सब सरकारी संस्थाओं में मिलता है और मुफ्त मिलता है।
जी।
तो वो जहाँ भी जाए वहाँ के नज़दीकी केंद्र में, सरकारी केंद्र में जाएंगे और अगर कार्ड साथ में ले जाएंगे तो उनको पता लग जाता है कि क्या मिला हुआ है और क्या मिलना है, तो उस हिसाब से उस बच्चे को टीका लग सकता है।
जी। जी।
कुछ लोग होते हैं, बड़ा देश है, सफ़र करते हैं तो वो सफ़र के टाइम पे भी कुछ टाइम जो है उनका निकल जाता है, जिसकी वजह से टीकाकरण नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे लोग भी जो हैं कहीं पे भी जाएं, कहीं पे भी रहे, तो नियमित टीकाकरण के लिए सरकारी संस्था में पहुंचेंगे तो वो वहाँ पे मुफ्त उनको टीका मिलेगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। तो डॉक्टर यहाँ पे कुछ जैसे सवाल है वो ये भी हैं कि आ, कुछ बच्चों में जैसे खून की कमी हो जाती है या वो खाना नहीं चाहते हैं, जैसे आजकल जंक फूड इतना बढ़ गया कि वो घर का खाना नहीं खाना चाहते हैं तो बाहर का खाना खाते हैं तो खून की कमी हो जाती है, पेट की प्रॉब्लम हो जाती है, समस्या हो जाती है। तो क्या इसमें भी कुछ टीके हैं जो जिनको लिया जा सकता है या फिर एक नियमित उनको चलना पड़ता है दवाई के साथ में?
नहीं, आमतौर पे टीका जो है बीमारियों के खिलाफ होता है, तो किसी को जो बीमारी हो सकता है उसके लिए खून की कमी कोई ऐसा बीमारी नहीं है, वो खाने की वजह से न्यूट्रिशन प्रॉपर चाहिए उसको, बैलेंस डाइट चाहिए, तो वो वो एक पार्ट है।
हम्म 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 हम्म
वो, वो सब जब उसको मिलता रहेगा तो उस हिसाब से उसको दिक्कत नहीं होगी। उसमें से एक माइक्रोन्यूट्रिएंट जो विटामिन ए की हम बात करते हैं वो नौवां महीने में पहला खुराक मिलता है, उसके बाद हर छः महीने बाद जो है उसको मिलेगा, पाँच साल तक मिलता है, कुल दस खुराक मिलता है उस बच्चे को।
हम्म। जी। तो डॉक्टर जिस तरीके से अब यहाँ पर अगर देखा जाए वैक्सीन की बात की जाए तो बीसीजी वैक्सीन है, डीपीटी वैक्सीन जिसके बारे में आप भी बता रहे थे, और एक बहुत जो गंभीर बीमारी और समस्या भी रहती थी वो खसरे की जो वैक्सीन है, तो ये कुछ वैक्सीन्स हैं जिनको बहुत ज़रूरी हो जाता है लगवाना ताकि बच्चा जो है वो भी सुरक्षित रहे और फिर अगर बच्चा सुरक्षित है तो हम भी सुरक्षित रहते हैं। तो कोई एक ऐसी खुराक या टीका जो बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है जिसको लोग दरकिनार कर देते हैं कि बच्चा ज़्यादा बीमार हो जाता है उसमें, या फिर
नहीं, ये सारे टीके जो हैं लगाना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
जैसे डेढ़ महीने में जो है आईपीवी लगता है जो कि इंजेक्टेबल पोलियो है, ओरल पोलियो मिलता है।
हम्म हम्म
फिर पेंटावेलेंट के अंदर जो है डीपीटी होता है, हिब होता है जो कि निमोनिया करता है, और इसके अलावा हेपेटाइटिस बी होता है।
हम्म। जी।
इसके अलावा जो है रोटा वायरस जो कि दस्त होता है, और रोटा वायरस एक ऐसा बीमारी है जो कि कोई दवाई लेने से उसको रोक नहीं सकते हैं, सफाई सुथरा से ये नहीं जाता है।
हम्म हम्म। हम्म
तो रोटा वायरस जो है वो दवाई से ही उसको बचा सकते हैं।
हम्म।
तो रोटा वायरस की वैक्सीन जो है उसको दें। निमोनिया का जो है न्यूमोकॉकल निमोनिया पीसीवी की वैक्सीन है वो उसको देते हैं।
हम्म हम्म।
तो इस तरह से जो वैक्सीन है सारा देते हैं। बीसीजी तो खैर जन्म में देते हैं, अगर ना लग पाए तो एक साल तक भी उसको दे सकते हैं बीसीजी को जो है, मगर पांच बारी पहला साल में आना जरूरी है।
जी जी जी।
जन्म पहला खुराक तक शुरू होता है और नौ महीने में आखिरला है, पाँच से एक साल के अंदर।
तो डॉक्टर जैसे हम यहाँ पर बात करें वैक्सीनेशन के बारे में, तो वैसे तो लगता है कि जब जिसके यहाँ बच्चा अगर पैदा होता है तो उनको ये जानकारी जो है अस्पताल में मिल जाती है। जैसे अगर कुछ लोगों को नहीं मिल पाती तो क्या कुछ इस तरीके की वर्कशॉप भी की जाती है या उन्हें इससे रूबरू कैसे करवाया जाता है, या जिन लोगों को नहीं पता कि सोलह साल तक टीके लगवाना आवश्यक है तो उन तक ये बातें कैसे पहुँचती होगी?
उन तक पहुंचने के लिए जो है हमारी कर्मचारी हैं, जैसे आशा हैं, आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं, इनको भी जो है ये सारा बताया हुआ है।
जी।
तो वो घर घर में जाते हैं और घर में जाके पता करते हैं कौन सा बच्चा छूटा हुआ है, और उनको भी बोला गया है कि छूटे हुए बच्चे को आप जो है टीकाकरण के लिए नज़दीकी केंद्र में ले जाइए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। ले जाइए।
तो सिर्फ जो है इस तरह से नहीं, वो आशा आंगनबाड़ी वर्कर्स भी जो है इन्वॉल्व रहते हैं इस टीकाकरण में।
हम्म। तो देखिए लगातार कोशिश रहती है कि कोई छूट ना जाए, कोई बच ना जाए, क्योंकि ये टीका बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर इससे जुड़ी जानकारी आप चाहते हैं तो ज़रूर हमारे साथ जुड़ सकते हैं Akashvani F M rainbow one zero two point six पर। फिलहाल बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। मैं हूँ आपके साथ आपकी आरजे दोस्त मुक्ति सैनी।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
जी हाँ, कौन से टीके लगवाने चाहिए, कौन से टीके आपके लिए अति आवश्यक हैं और कितनी बड़ी बीमारियों से आपको बचा सकते हैं, ये अपने आप में जानना एक अहम जानकारी है जिसके बारे में हम लगातार आप तक बातें पहुंचा रहे हैं, जिसके बारे में आपको पता होना भी ज़रूरी है। तो Dr. Pradeep Haldar हमारे साथ जुड़े हुए हैं, former adviser government of India से। टीकों की बात यहाँ पर की जा रही है, बच्चों के लिए तो ज़रूरी होता है, साथ ही अगर देखा जाए तो कहते हैं ना कि बच्चा और जच्चा दोनों ही सही होने चाहिए, तो बच्चों के लिए अगर वो टीके ज़रूरी हैं तो उसी दौरान क्या माँ को भी कुछ टीके लगाए जाते हैं डॉक्टर?
जी, माँ गर्भावस्था अवस्था में टीका लगता है, उसके बाद नहीं कोई टीका है जो है, जो कुछ भी गर्भावस्था में है।
जी, गर्भावस्था में टीका लगता है, उसके बाद जो है वो जो टीके का जो चार्ट है वो सिर्फ बच्चे के लिए होता है, जो भी वैक्सीनेशन उसे करवाई जाती है। खसरा अपने आप में एक बहुत बड़ी बीमारी है, गंभीर समस्या है, पोलियो के टीके के बारे में डॉक्टर बता चुके हैं हमको। बीसीजी जो वैक्सीन है डॉक्टर और डीपीटी वैक्सीन, इसके बारे में थोड़ा सा हम अपने लिसनर्स को बताएं।
बीसीजी जो है वो टीबी की बीमारी के खिलाफ है और वो लगता है जन्म से लेके एक साल तक जो है।
जी। हम्म हम्म।
इसके अलावा डीपीटी वैक्सीन है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस, टिटनस, उसके अलावा उसके साथ साथ हिब और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी कहलाता है और उसके साथ साथ जो है हेपेटाइटिस बी।
हम्म।
ये पांच बीमारियों के खिलाफ जो है एक वैक्सीन है, इसको पेंटावेलेंट के नाम से मिलता है।
जी।
इसके अलावा खसरा और उसके साथ साथ रुबेला, ये दोनों एक इकट्ठा वैक्सीन है, एमआर वैक्सीन के नाम पे है, खसरा रुबेला, ये मिलता है डेढ़ ये नौ महीने में और उसके बाद डेढ़ साल में दो खुराक होता है।
जी।
इसके अलावा न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन है, इसके अलावा रोटा वायरस वैक्सीन है, इसके अलावा पोलियो है जो है, तो ये सारे के सारे वैक्सीन जो है मिलता है।
हम्म हम्म।
और जहाँ पे जेई का प्रकोप है वहाँ पे जेई, ये करीबन 332 ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे जेई है, तो वो जेई का वैक्सीन वहाँ पे मिलता है।
हम्म हम्म। जी। तो डॉक्टर जैसे हमारे पास सवाल आया है, वो पूछ रहे हैं कि क्या एक बार टीबी का इंजेक्शन लगवाने के बाद भी देखा जाता है कि टीबी हो जाता है, तो इसका क्या कारण है?
टीबी की जो बीमारी है ये वैक्सीन लगने के बाद बड़ा माइल्ड हो जाता है और बहुत ज़्यादा जो है उसमें लक्षण कम होते हैं, तो इसी वजह से टीबी की बीमारी को लगाना ज़रूरी है और ये बिल्कुल जन्म पे लगता है।
जी। अच्छा। गंभीर नहीं होता है। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल जन्म पे लगता है। तो ऐसा है कि इसे इग्नोर ना किया जा सके कि भाई ये तो हो जाता है, उसके बाद उसकी समस्या अगर हो गई है तो डॉक्टर के पास जाके उसको हल किया जा सकता है, लेकिन एक गंभीर जो
गंभीर स्थिति से अगर जिसको बीसीजी लगा हुआ है तो वो गंभीर स्थिति से कम रहता है।
गंभीर से कम। तो ये भी आपको जानना ज़रूरी है कि कुछ बीमारियां ऐसी अगर टीका लगने के बाद भी आपको हो रही है तो आप ये बिल्कुल भी ना सोचें कि टीके में कोई कमी रह गई या आपने समय से नहीं लगवाया, इस तरीके के ख्यालात जो हैं दिमाग में आने लगते हैं। तो मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा मार्गदर्शन करें हमारे।
नहीं, बिल्कुल समय से अगर नहीं लगा पाया किसी भी कारणवश तो जैसे ही उनको पता लगता है तो वो तुरंत जाए और उसको लगाएं, क्योंकि जितने दिन तक उसने नहीं लगाया है या जो दूसरा खुराक या तीसरा खुराक में थोड़ा सा लेट हो गया है तो उतने दिन तक थोड़ा सा रिस्क बढ़ा रहता है, मगर जैसे ही वो लगा लेते हैं तो वो रिस्क एकदम से फिर घट जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए टीका जो है छोड़ना नहीं चाहिए और समय से लगाना ज़रूरी है।
घट जाता है। हम्म।
अगर नहीं भी लग पाया तो ज़रूर जैसे ही पहला मौका मिला तो ज़रूर जाके लगाइए।
जी। देखिए, बच्चों की मुस्कुराहट, खिलखिलाहट जो होती है वो हमारे साथ रहते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और डॉक्टर एक जो आ, समस्या है यहाँ पर हमारे पास जो आ, सवाल आया है वो ये है कि आ, एक बच्ची है जिसको मिर्गी के दौरे जो हैं वो पड़ते हैं और अभी वो मात्र एक साल की है, उसके बाद जो उसको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, तो क्या इसके लिए भी कोई टीकाकरण है या फिर किस तरीके से इसको किया जाए?
नहीं, मिर्गी के दौरे के लिए कोई टीकाकरण तो नहीं है, मगर यह है कि उसको बाकी बीमारियां होने से रिस्क रहता है, तो बाकी नियमित टीकाकरण जरूर कराएं।
बाकी नहीं में तो ये अपने आप में बात है कि अगर है तो उसका एक समस्या अगर कोई है बीमारी तो वो आप उसको हल किया जा सकता है, लेकिन बाकी जो नियमित टीके हैं उनको ना रोका जाए, उनका जो हल है उसको जो है वो किया जा सकता है। तो यहाँ पर ये भी मद्देनज़र बात रखनी ज़रूरी है कि कुछ बीमारियों के चलते हम बाकी टीकों को अगर नज़रअंदाज कर देते हैं तो ऐसा ना किया जाए, वो लगवाते रहिए और बाकी जो समस्या बीमारी है उनको अस्पताल में जाके डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं और उनको दूर कर सकते हैं। तो बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ में प्रोग्राम Radio Doctor में। हम लगातार आपके साथ बने हुए हैं, जुड़े हुए हैं।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
AIR F M rainbow one zero two point six पर आप लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, जुड़े हुए हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। Doctor Pradeep Haldar, former adviser RCH government of India से हमारे साथ बने हुए हैं। तो डॉक्टर, प्रोग्राम जो है वो समाप्ति की ओर है। आप जितने भी हमारे साथ श्रोतागण जुड़े हुए हैं उन्हें आप कुछ कहना चाहेंगे, कोई संदेश अगर आप देना चाहें उन्हें?
पहला चीज़ तो जो है कोविड के टाइम पे जब लोगों ने टीकाकरण किया तो उसके बाद हम नतीजा देख रहे हैं कि लोग जो है लगभग कोविड से बाहर आ गए हैं। आज की तारीख में कोई मास्क की बात नहीं करते हैं, वो नहीं करते हैं।
जी।
तो उसी तरीके से नियमित टीकाकरण भी काम करता है।
बिल्कुल।
और और जब नियमित टीकाकरण को लोग लगाएंगे तो उससे ज़रूर बीमारियों से बचेंगे। और हम चाहते हैं कि इस देश के बच्चे जो है हेल्दी रहे, इस देश के अंदर जो है लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है और ज़्यादा रहे। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि समय से टीकाकरण ज़रूर कराइए और पूरा टीकाकरण कराइए।
बिल्कुल। तो डॉक्टर, धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमें इतनी अहम जानकारियाँ देने के लिए।
धन्यवाद, thank you.
जी, तो डॉक्टर हमारे साथ थे और हमें बहुत सारी अहम जानकारियाँ दी, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि उन्होंने कहा कि वो यही कहना चाहते हैं कि नियमित टीकाकरण करवाएं, समय पर करवाएं। तो जितनी भी जानकारियाँ हमें देनी थी इससे जुड़ी हमने आप तक पहुंचा दी हैं। आप हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, क्योंकि AIR F M rainbow पर बातों और गीतों का सिलसिला जारी रहेगा और बहुत सी आवश्यक बातें भी आप तक लगातार पहुंचती रहेंगी। Radio Doctor के माध्यम से सब जानकारियाँ और हर रोज़ एक नया टॉपिक हम आपके लिए लेकर आते हैं जिस पर आप अपने जो विचार हैं वो यहाँ रख सकते हैं, पूछ सकते हैं एक्सपर्ट से। तो बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। फिलहाल अपनी आरजे दोस्त मुक्ति सैनी को दीजिए इजाज़त, फिर मिलूंगी आपसे।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor सुन रहे थे। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।